Welcome to Learning Chemistry with skverma. Dear students, solid state के हम लोग फिफ्थ पार्ट में आ गए हैं और सॉलिड स्टेट का फिफ्थ पार्ट स्टार्ट करने से पहले आप लोगों के लिए एक सजेशन है कि आपको हमारा जो चैनल है Learning Chemistry with skverma, इसकी जितनी भी प्लेलिस्ट हैं उन सबको चेक करना है। काफी सारी प्लेलिस्ट ऐसी हैं जिसमें आपके काम के यानी कि फर्स्ट ग्रेड और सेकंड ग्रेड से रिलेटेड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोस हैं, आप उन्हें जाकर के एक्सेस कर सकते हैं। यस, तो चलिए शुरू करते हैं सॉलिड स्टेट पार्ट फाइव और देखते हैं आज हम इसमें क्या सीखने वाले हैं। तो आज का हमारा टॉपिक है close packing in crystalline solids. तो जैसा कि हम लोग जानते हैं, सारी जितनी भी थ्री डी, जितने भी क्रिस्टलाइन सॉलिड्स होते हैं वो थ्री डी स्ट्रक्चर्स होते हैं और उनमें क्लोज पैकिंग होती है। ये इनका, इनका एक खास कैरेक्टरिस्टिक है क्रिस्टलाइन सॉलिड्स का, वो ही हम लोग सीखने वाले हैं। तो थ्री डी स्ट्रक्चर्स को सीखने के लिए थ्री डी स्ट्रक्चर्स को हम लोग डायरेक्ट नहीं सीख सकते उनकी क्लोज पैकिंग, इसलिए स्टेप्स में हम लोग सीखेंगे। पहले हम लोग वन डायमेंशन में देखेंगे, फिर हम लोग टू डायमेंशन में देखेंगे और उसके बाद हम लोग थ्री डायमेंशन में देखेंगे। तो सबसे पहला जो टॉपिक है वो है close packing in one dimension. One dimension में ये, जो स्फीयर्स है, पार्टिकल्स है, इनकी रो बनी हुई है। यहाँ पर एक नया टर्म इंट्रोड्यूस हो जाता है, वो है कोऑर्डिनेशन नंबर। कोऑर्डिनेशन नंबर क्या है? एक पार्टिकल के कितने नियरेस्ट नेबरिंग पार्टिकल है, यानी कि उसको कितने और पार्टिकल टच कर रहे हैं, उनके पड़ोसी पार्टिकल, उसको हम लोग कोऑर्डिनेशन नंबर बोलते हैं। तो जैसे ये पार्टिकल है तो इसके ये दो पार्टिकल इसके टच कर रहे हैं, तो यहाँ पर वन डायमेंशन में इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया टू। ठीक है, अब है close packing in two dimension. Close packing in two dimension यानी कि अभी जो वन डायमेंशन वाली लेयर थी इनको हम एक के ऊपर एक रख करके टू डायमेंशन में जो क्लोज पैकिंग लेयर है वो हम लोग बनाएंगे। तो टू डायमेंशन में क्लोज पैकिंग दो तरह से होती है, एक है square close packing in two dimension और एक है hexagonal close packing in two dimension. तो सबसे पहले स्क्वायर क्लोज पैकिंग देखते हैं। इसमें जो हमारी वन डायमेंशन वाली लेयर थी उसमें हमने एक लेयर को एज इट इज दूसरी लेयर के ऊपर रख दिया, जिससे क्या हुआ, सारी लेयर एक ही तरह की है, ए ए ए टाइप की है। इस तरह के अरेंजमेंट को square close packing in two D बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें जो एक पार्टिकल्स के नियरेस्ट नेबर होते हैं चार, यानी कि चार पार्टिकल इसको टच कर रहे हैं, है ना, तो कोऑर्डिनेशन नंबर इसका चार हो गया, इस पार्टिकल का कोऑर्डिनेशन नंबर चार हो गया, और ये जो टच कर रहे हैं पार्टिकल इनके सभी के सेंटर को मिल, हम लोग मिलाते हैं तो स्क्वायर बन रहा है। ये देखिए, ये स्क्वायर बन रहा है, इसलिए इसको बोलते हैं square close packing in two D.
तो आपने देख लिया इसका type A A A type, सारी लेयर एक ही टाइप की है, कोऑर्डिनेशन नंबर 4 है, पैकिंग एफिशिएंसी यहाँ पर 52.4 है और परसेंटेज वॉइड स्पेस, वॉइड का मतलब होता है एम्प्टी स्पेस, खाली स्पेस, तो खाली स्पेस कितना है 47.6, जाहिर सी बात है 100 में से 52.4 निकाल दो तो ये 47.6 खाली बच गया। इसी तरह से hexagonal close packing in 2D, इसमें हमने कैसे रखा, सेकंड लेयर जो बी लेयर है, बी लेयर के स्फीयर्स को फर्स्ट लेयर का जो गर्थ है, है ना, डिप्रेशंस हैं, है ना, ये देखिए फर्स्ट लेयर के जो गर्थ है, डिप्रेशंस हैं, उनमें हमने सेकंड लेयर के स्फीयर्स को रखा। तो इस तरह सेकंड लेयर के जो स्फीयर हैं, सेकंड लेयर है वो फर्स्ट लेयर से डिफरेंट हो गई। तो फर्स्ट लेयर यदि ए है तो सेकंड लेयर को हमने नाम दिया है बी, है ना। उसके बाद सेकंड लेयर के गर्थ में हम लोग रखेंगे थर्ड लेयर के स्फीयर्स को, तो वो वापस ए के जो स्फीयर हैं उनके ऊपर आ जाएंगे, यानी कि फर्स्ट लेयर और थर्ड लेयर इसमें क्या है, सेम है, यानी कि फर्स्ट लेयर ए है तो थर्ड लेयर भी ए है, फोर्थ लेयर वापस बी आएगी, तो अरेंजमेंट हो गया आपका A B A B type का अरेंजमेंट है। कोऑर्डिनेशन नंबर यहाँ पर 6 है, ये देखिए ये पार्टिकल है और इसके नियरेस्ट नेबरिंग पार्टिकल यानी कि जो इसको टच कर रहे हैं उन पार्टिकल के सेंटर को हमने ज्वाइन किया है, तो वो हो गया एक हेक्सागोनल बन गया, इसलिए इसको हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग बोलते हैं। पैकिंग एफिशिएंसी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है इनकी पैकिंग एफिशिएंसी, फिर भी इसकी 60 होती है और खाली स्पेस इसमें 39.6 बचा हुआ है। तो ये थी क्लोज पैकिंग इन 2D। तो 1D हो गया, 2D हो गया, ये हमारे ज्यादा काम का नहीं है। एक्चुअल में हम थ्री डी, थ्री डायमेंशनल में क्लोज पैकिंग सीखेंगे, इसलिए इनको सीखना जरूरी था, वरना ये कोई खास इंपॉर्टेंट नहीं थे, ठीक है। अब जो रियल हमें सीखना है वो है close packing in 3 dimension. क्यों? क्योंकि जितनी भी स्ट्रक्चर्स हैं, रियल स्ट्रक्चर्स हैं, वो तो सारी की सारी थ्री डी स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो इसीलिए क्लोज पैकिंग इन थ्री डी ये हमें आना चाहिए। और हम क्लोज पैकिंग इन थ्री डी किससे सीखेंगे, जो हमने अभी टू डी में जो लेयर बनाई है दो तरह की, है ना, एक तो स्क्वायर क्लोज पैकिंग और एक हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग, जो टू डी टू डायमेंशन में हमने बनाई है, उनको यूज लेते हुए हम लोग थ्री डायमेंशनल की क्लोज पैकिंग करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला जो टाइप है वो देख लेते हैं, 3 dimensional close packing from 2 dimensional square close pack layer. ये देख लीजिए, यानी कि जो 2 dimensional square close pack layer थी, कौन सी, ये वाली लेयर, ये 2 dimensional square close pack layer है, इनको यूज लेते हुए हम लोग क्या बनाएंगे, 3 डायमेंशनल क्लोज पैकिंग करेंगे। तो हमने क्या किया, जो 2 डायमेंशनल क्लोज पैक लेयर थी उनको एक के ऊपर एक रख दिया, ये देखिए एक के ऊपर एक रख दिया। इससे क्या हुआ, पार्टिकल्स जो हैं वो वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली परफेक्टली अलाइंड है, ये देखिए वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली परफेक्टली अलाइंड है, ठीक है, यानी कि एक दूसरे के जस्ट ऊपर है। तो इसमें क्या हुआ, इसलिए जो सारी लेयर्स हैं वो एक ही टाइप की है, ये भी लेयर ए टाइप की है, ये भी ए टाइप की है, ये भी ए टाइप की है। तो ये जो थ्री डी अरेंजमेंट बना है इसको बोलते हैं A A A type of arrangement. ये ए ए ए प्रकार का अरेंजमेंट है, ठीक है। अब इस तरह के अरेंजमेंट में यूनिट सेल को पहचाना गया कि यूनिट सेल क्या है। तो यूनिट सेल आपको यहाँ पर ये दिख रही होगी, यहाँ पर एक ये क्यूबिक यूनिट सेल बनी हुई है और इसके कॉर्नर पे केवल पार्टिकल आ रहे हैं। पार्टिकल इसके सेंटर पे, बॉडी के सेंटर पे, फेस के सेंटर पे कहीं नहीं है, केवल और केवल कॉर्नर पे पार्टिकल आ रहे हैं। देखिए, एक तो ये पार्टिकल, एक ये पार्टिकल, एक ये पार्टिकल, ये पार्टिकल, ये चार के कॉर्नर ऊपर वाले, और ये पार्टिकल हैं, ये चार कॉर्नर नीचे वाले हो गए। तो इस तरह से केवल कॉर्नर पे पार्टिकल आ रहे हैं, इसलिए इस तरह की यूनिट सेल को हम लोग क्या बोलते हैं, इस तरह की यूनिट सेल को बोलते हैं सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल। तो इसमें कौन सी यूनिट सेल हो गई, सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल हो गई। और इस तरह की क्लोज पैकिंग को हम लोग बोलते हैं simple cubic close packing. Simple cubic close packing क्यों? क्योंकि इसमें यूनिट सेल है सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल। अब सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में जेड यानी कि एटम्स का नंबर तो वन होता है, आप जानते हैं बीएसएफ 214, तो सिंपल क्यूबिक में कितना आया वन। कोऑर्डिनेशन नंबर यहाँ पर सिक्स है। इस तरह की थ्री डी पैकिंग में कोऑर्डिनेशन नंबर सिक्स कैसे आया, एग्जांपल से समझते हैं। ये देखिए, ये मैंने एक पार्टिकल सेलेक्ट किया है यहाँ पर, इसको कितने पार्टिकल टच कर रहे हैं अभी देखते हैं। इस सेम लेयर में इसको देखो फोर पार्टिकल ये आपको टच कर रहे हैं, ये देखो ये फोर पार्टिकल इसको टच कर रहे हैं। तो इसी सेम लेयर में फोर, और इसके एक नीचे, नीचे भी इस पार्टिकल के नीचे एक पार्टिकल है वो भी इसको टच कर रहा है, और इस पार्टिकल के ऊपर भी एक पार्टिकल आएगा वो भी इसको टच कर रहा है। तो इस तरह से इस पार्टिकल को छह पार्टिकल टच कर रहे हैं, तो कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया इसका सिक्स। पैकिंग एफिशिएंसी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, 52.4। किसकी? Simple cubic close packing. Simple cubic close packing में पैकिंग एफिशिएंसी कितनी आ गई, 52.4। यानी कि पैकिंग एफिशिएंसी क्या है देख लीजिए, समझ लीजिए। पैकिंग एफिशिएंसी होता है जो आ, आपका जो यूनिट सेल है, यूनिट सेल का जो टोटल वॉल्यूम है, यूनिट सेल का जो टोटल वॉल्यूम है उसका कितना परसेंटेज पार्टिकल्स ने फिल किया हुआ है, पार्टिकल्स ने ऑक्यूपाई किया हुआ है और कितना खाली है, ठीक है। तो कितना फिल किया हुआ है पार्टिकल्स ने, कितना भरा हुआ है पार्टिकल्स ने, कितना परसेंटेज, उसको बोलते हैं उसकी पैकिंग एफिशिएंसी। इसका मतलब सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल में 52.4% टोटल वॉल्यूम का इतना परसेंटेज क्या है, फिल किया हुआ है पार्टिकल ने। तो कितना खाली बच गया भाई, 47.6 बच गया क्या, हाँ इतना ही होगा। ये इसमें एम्प्टी स्पेस है, ठीक है। तो ये था simple cubic close packing, easy सा है, अच्छा है, ठीक है।
यस, तो आपने देखा स्क्वायर क्लोज पैकिंग जो लेयर थी टू डी में, उनसे यूज लेते हुए हमने अभी सिंपल क्यूबिक बनाया, ठीक है, थ्री डी अरेंजमेंट। अब थ्री डायमेंशनल क्लोज पैकिंग किससे, टू डायमेंशनल कौन सी layer, two dimensional hexagonal close pack layer. ये देखिए हेक्सागोनल क्लोज पैक लेयर थी इस तरह की, ये वाली, है ना, इसको यूज लेते हुए हम लोग थ्री डायमेंशनल क्लोज पैकिंग करेंगे। लेकिन ये थोड़ा सा टिपिकल है, इसलिए इसको स्टेजेस में करेंगे। हम पहले सेकंड लेयर रखेंगे। अभी देखिए यहाँ पर हमने सारी जो लेयर थी वो हमने एक साथ रख दी, सारी एक साथ रख दी और एक ही टाइप का जो अरेंजमेंट है वो सामने आ गया। लेकिन यहाँ पर पॉसिबिलिटी ज्यादा है, इसलिए हम क्या करेंगे, स्टेजेस में लर्न करेंगे इसको, स्टेजेस में सीखेंगे इसको। तो पहले हम रखेंगे सेकंड लेयर। तो हमारा जो पहला हेडिंग है वो क्या है, placing second layer over the first layer, यानी कि फर्स्ट लेयर के ऊपर सेकंड लेयर रखेंगे, ठीक है। ये आपकी फर्स्ट लेयर है, ठीक है। फर्स्ट लेयर के ऊपर ये जो नीले पार्टिकल यहाँ पर दिखाए हुए हैं, जहां पर मेरा कर्सर चल रहा है, ये नीले पार्टिकल हैं, ये आपकी सेकंड लेयर है। तो हमने देखिए सेकंड लेयर रखे कहाँ, सेकंड लेयर आपके ये जो जो सेकंड लेयर हमने कहाँ रखे, सेकंड लेयर हमने इस तरह से रखे हैं। देखिए ये जो बी वाला जो गर्थ है, बी वाला जो गर्थ है, ये इसको कवर करते हुए हमने इस तरह से सेकंड लेयर का पार्टिकल रखा है। आप इसको मैच कर सकते हैं, है ना, इस तरह से ये पार्टिकल रखा है सेकंड लेयर का, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने सेकंड लेयर के पार्टिकल रखे हैं। सेकंड लेयर के पार्टिकल रखने के बाद में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आ जाता है, वो आ जाता है वॉइड का, यानी कि आ, खाली जगह है, है ना, वॉइड बोलते हैं खाली जगह। तो खाली जगह दो तरह की बन जाती है यहाँ पर, एक तो टेट्राहेड्रल वॉइड जिनको हम लोग टीवी बोलेंगे और एक ऑक्टाहेड्रल वॉइड जिनको हम लोग ओवी बोलेंगे, ठीक है। तो टेट्राहेड्रल वॉइड कौन से होते हैं मैं बताता हूं आपको। ये जो हमने यहाँ पर सेकंड लेयर रख दी है, सेकंड लेयर रखने के बाद देखिए दो तरह की खाली जगह हमारे सामने आ रही है। एक तो कौन सी, ये ए टाइप की, ये ए टाइप की खाली जगह है। ये ए टाइप की जो खाली जगह है वो चार स्फीयर से कवर हो रही है, है ना, इसलिए इसको टेट्राहेड्रल वॉइड बोलते हैं। और ये एक जो सी टाइप की खाली जगह है ये छह स्फीयर से कवर हो रही है, इसलिए इसको ऑक्टाहेड्रल वॉइड बोलते हैं। तो जैसे ही हमने सेकंड लेयर रखी, दो तरह के वॉइड हमारे सामने आ गए, एक तो टेट्राहेड्रल वॉइड और एक ऑक्टाहेड्रल वॉइड, ठीक है, है ना। अब टेट्राहेड्रल वॉइड क्या है वो फटाफट देख लेते हैं। टेट्राहेड्रल वॉइड वो हैं जो चार स्फीयर से घिरे हुए रहते हैं, ठीक है। किस तरह से घिरे हुए रहते हैं ये देखिए, ये जो नीले लेयर हैं ये फर्स्ट लेयर के स्फीयर हैं, फर्स्ट लेयर में तीन रखे हुए हैं और तीन स्फीयर हम लोग इस तरह से रखते हैं तो उनके बीच में जाहिर सी बात है, ये देखिए खाली जगह है, इसको कवर करते हुए यदि हम लोग एक स्फीयर रखते हैं, ठीक है, इसको कवर करते हुए हम एक स्फीयर रखते हैं तो ये खाली जगह रह जाती है, इसी को हम लोग टेट्राहेड्रल वॉइड बोलते हैं। टेट्राहेड्रल वॉइड को ऊपर से कैसे देखते हैं तब ये इस तरह का दिखता है, है ना। ये फिगर जो दिखाया हुआ है ये जस्ट ऊपर से देख रहे हैं हम लोग। तो ये जो पीला स्फीयर है ये हमने ऊपर रखा है, जो तीन नीले स्फीयर हैं फर्स्ट लेयर के वो वाले।
साइड में से देखेंगे तो आपको टेट्राहेड्रल वॉइड इस तरह से दिखेगा। ये फर्स्ट लेयर के स्फीयर हैं और ये सेकंड लेयर का स्फीयर, जो फर्स्ट लेयर का जो, जो डिप्रेशन है, जो यहाँ पर मैंने बताया है आपको, इसमें इसको कवर करते हुए सेकंड लेयर का स्फीयर इन तीनों के ऊपर रखा जाएगा। तो ये जो खाली जगह बन गई है चारों के बीच में, ये आपका टेट्राहेड्रल वॉइड है। वॉइड यानी कि खाली जगह। टेट्राहेड्रल क्यों बोलते हैं? बहुत सिंपल सा है। ये जो चार स्फीयर इसको कवर करते हैं, इनके सेंटर्स को यदि हम लोग मिला देते हैं इस तरह से, इनके सेंटर्स को हम लोग यदि मिला देते हैं तो एक आपका टेट्राहेड्रल बनता है इस तरह से, ठीक है, टेट्राहेड्रॉन बनता है। इसलिए इस वॉइड को हम लोग बोलते हैं टेट्राहेड्रल वॉइड, ठीक है। अब जो दूसरे टाइप के वॉइड बन रहे थे सेकंड लेयर रखने के बाद में, ठीक है, वो आपके ऑक्टाहेड्रल वॉइड हैं। और ऑक्टाहेड्रल वॉइड वो होते हैं जो छह स्फीयर से घिरे होते हैं। कैसे? ये देखिए यहाँ पर ये जो नीले स्फीयर हैं ये फर्स्ट लेयर के हैं और जो येलो स्फीयर हैं वो सेकंड लेयर के हैं। तो जो नीले स्फीयर हैं वो इस तरह से रखे हुए हैं, ठीक है, और जो पीले, पीले कलर के सेकंड लेयर के स्फीयर हैं वो इस तरह से रखे हुए हैं। तो इनको रखने के बाद में यहाँ देखिए, यहाँ जहां मेरा अभी कर्सर है, ये वाला जो खाली स्पेस है ये उसको ऑक्टाहेड्रल वॉइड बोलते हैं। ऑक्टाहेड्रल वॉइड ये देखिए ये रहा, मैं यहाँ बता देता हूँ आपको, ये देखिए ये ऑक्टाहेड्रल वॉइड है। और ऑक्टाहेड्रल वॉइड को साइड में से देखते हैं तो ये इस तरह का दिखता है। ये सेकंड लेयर के स्फीयर हैं और ये फर्स्ट लेयर के स्फीयर हैं। स्फीयर यानी समझ रहे हैं ना आप, स्फीयर यानी गोला, ठीक है। तो अब ये तीन सेकंड लेयर के स्फीयर रखेंगे तो यहाँ पर एक खाली जगह मेंटेन रहती है, उसको ऑक्टाहेड्रल वॉइड बोलते हैं उस खाली जगह हो जगह को। और ऑक्टाहेड्रल क्यों बोलते हैं? क्योंकि ऊपर के जो तीन स्फीयर हैं और जो ये जो नीचे के तीन स्फीयर हैं, इनके सेंटर्स को हम लोग ज्वाइन करते हैं तो इस तरह से एक ऑक्टाहेड्रॉन ज्योमेट्री बनती है, इसलिए इसको बोलते हैं, इस वॉइड को बोलते हैं ऑक्टाहेड्रल वॉइड। अब वॉइड से रिलेटेड, वॉइड से रिलेटेड एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आ रहा है, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको आप नोट कर लीजिए। ये चैप्टर का one of the most important concept है और वो ये कॉन्सेप्ट है कि ऑक्टाहेड्रल वॉइड का नंबर और टेट्राहेड्रल वॉइड का नंबर कितना होता है, इस बारे में है। तो ये कॉन्सेप्ट ये कहता है कि यदि आ, आ, जो क्लोज पैकिंग करने वाले स्फीयर हैं उनका नंबर एन है, क्लोज पैकिंग करने वाले स्फीयर की संख्या एन है, तो ऑक्टाहेड्रल वॉइड का नंबर भी क्या होगा, एन होगा, और टेट्राहेड्रल वॉइड का नंबर टू एन होगा। यानी कि हमेशा जितने स्फीयर हैं, है ना, जितने स्फीयर हैं उतने ही ऑक्टाहेड्रल वॉइड बनते हैं और उनसे डबल क्या बनते हैं, टेट्राहेड्रल वॉइड। समझ लीजिए टीवी का नंबर हमेशा डबल होता है, ऑक्टाहेड्रल वॉइड उतने ही होते हैं जितने पार्टिकल होते हैं, स्फीयर होते हैं, ठीक है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था और इसको हम लोग काफी जगह काफी तरह के सवाल सोल्व करने में यूज लेने वाले हैं।
तो सेकेंड लेयर हमने रख दी, है ना, मैं आपको बता देता हूं हम कहाँ चल रहे हैं। सेकंड लेयर हमने रखी, सेकंड लेयर रखते ही हमारे सामने दो तरह के वॉइड बने, इसलिए हमने दो तरह के वॉइड को डिस्कस किया। अब थर्ड लेयर रखने के लिए हमारे पास दो ऑप्शन हैं, या तो हम ये जो टेट्राहेड्रल वॉइड बने हैं ए टाइप के, इनको इनको कवर करते हुए रखें, या फिर ये जो ऑक्टाहेड्रल वॉइड बने हैं जो यहाँ पर सी से लिखे हुए हैं, इनको कवर करते हुए रख सकते हैं। दो पॉसिबिलिटीज हैं हमारे पास। जैसे ही हम टेट्राहेड्रल वॉइड को कवर करते हुए, ये देखिए ए को कवर करते हुए हम स्फीयर यहाँ रखते हैं, तो जो जो थर्ड लेयर का स्फीयर आ रहा है, है ना, वो फर्स्ट लेयर के स्फीयर के बिल्कुल ऊपर होगा, यानी कि थर्ड लेयर और फर्स्ट लेयर सेम हो जाएगी। यस, ठीक है, तो एक तरह की क्लोज पैकिंग ये होगी। यदि हम लोग ऑक्टाहेड्रल वॉइड के ऊपर रखते हैं, ऑक्टाहेड्रल वॉइड जैसे ये सी है, यहाँ हम लोग स्फीयर रखते हैं, ठीक है, तो ये जो थर्ड लेयर का स्फीयर है ये न तो सेकंड लेयर के सेकंड लेयर के ऊपर होगा और न ही फर्स्ट लेयर के स्फीयर के ऊपर होगा, यानी कि ये एक अलग लेयर होगी। इसका मतलब ये जो थर्ड लेयर है ये क्या होगी, डिफरेंट होगी। तो यदि फर्स्ट लेयर ए है, सेकंड लेयर बी है, तो थर्ड लेयर यहाँ पर सी हो जाएगी। तो इस तरह से ये दोनों पॉसिबिलिटीज में स्फीयर रखने पर दो डिफरेंट तरह की क्लोज पैकिंग हमें मिलती है। और वो कौन सी मिलती है, यहाँ पर लिखा हुआ है placing the third layer over the second layer, यानी कि सेकंड लेयर के ऊपर थर्ड लेयर। दो पॉसिबिलिटीज हैं, आप जानते हैं, एक ऑक्टाहेड्रल वॉइड के ऊपर रख सकते हैं, एक टेट्राहेड्रल वॉइड के ऊपर रख सकते हैं। सबसे पहली पॉसिबिलिटी को साथ लेके चलते हैं, covering the tetrahedral void. Tetrahedral void को यदि आप कवर करते हुए रखते हैं तो अभी मैंने बताया था फर्स्ट लेयर और थर्ड लेयर है वो सेम हो जाएगी, थर्ड लेयर के स्फीयर फर्स्ट लेयर के स्फीयर के जस्ट ऊपर आएंगे, ठीक है। इसका मतलब अरेंजमेंट आपका A B A B type का अरेंजमेंट हो गया, ठीक है। और इस तरह की क्लोज पैकिंग को हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग बोलते हैं फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग HCP यहां पर इंट्रोड्यूस हो गया आपके सामने। और HCP किस तरह से उसका जो आ, आ, ट्रांसवर्स सेक्शन है वो इस तरह से दिखता है। ये देखिए, ये फर्स्ट लेयर है, ये सेकंड लेयर है बी, और ये वापस जो थर्ड लेयर है, फर्स्ट लेयर, सेकंड लेयर और थर्ड लेयर। तो फर्स्ट लेयर और थर्ड लेयर की थर्ड लेयर जो है वो सेम है, इनके स्फीयर एक दूसरे के जस्ट ऊपर हैं, इसलिए first layer A, second layer B, third layer वापस ए, तो arrangement A B A B. Unit cell यहाँ पर हेक्सागोनल यूनिट सेल है, हेक्सागोनल यूनिट सेल ये रही आपके सामने। और जेड नंबर सिक्स यानी कि हेक्सागोनल यूनिट सेल में एटम्स का नंबर सिक्स होता है, ये हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। कोऑर्डिनेशन नंबर यहाँ पर ट्वेल्व कैसे आया वो देखते हैं। कोऑर्डिनेशन नंबर मान लेते हैं, यहाँ पर जो मेरा कर्सर है अभी जिसको मैंने स्फीयर को ब्लू कर दिया, ठीक है, उसका कोऑर्डिनेशन नंबर निकालते हैं। देखिए इसी लेयर में इसको छह पार्टिकल ने कवर किया हुआ है, छह पार्टिकल इसके टच हो रहे हैं, इसके ऊपर तीन पार्टिकल है और इसके नीचे वाली लेयर में भी तीन पार्टिकल इसको टच करेंगे, तो टोटल ट्वेल्व स्फीयर्स इस स्फीयर को टच करेंगे जिसको मैंने ब्लू कर रखा है, इसलिए इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया कितना, 12। तो हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग HCP में आपका जो, अ, कोऑर्डिनेशन नंबर है वो 12 है। और पैकिंग एफिशिएंसी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये डेटा, ये 74 है, 74% जो पार्ट है यूनिट सेल का हेक्सागोनल यूनिट सेल में वो ऑक्यूपाई हो रखा है, वो भरा हुआ है पार्टिकल से, इसलिए पैकिंग एफिशिएंसी हो गई यहाँ पर 74। इसकी कैलकुलेशन है वो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। तो ये था, हमने कौन से वॉइड कवर कर लिए, टेट्राहेड्रल वॉइड। अब हम लोग ऑक्टाहेड्रल वॉइड कवर करते हुए, जो पार्टिकल्स हैं थर्ड लेयर के वो रखेंगे, ठीक है। थर्ड लेयर के पार्टिकल्स हम रख रहे हैं कवरिंग ऑक्टाहेड्रल वॉइड, ध्यान से देखिए, और मैं वापस आपको वहीं ले चलता हूं, है ना, वापस वहीं ले चलता हूं जहां पर जो ऑक्टाहेड्रल वॉइड हम लोग कवर कर रहे हैं। ये देखिए, ये ऑक्टाहेड्रल वॉइड कौन सा है, यहाँ पर सी से लिखा हुआ है, ये देखिए ये रहा सी, यहाँ पर ले लेते हैं, ठीक है। इसको कवर करते हुए हम जैसे ही रखेंगे ना तो थर्ड लेयर डिफरेंट लेयर होगी, न तो वो फर्स्ट लेयर के ऊपर है न वो सेकंड लेयर के ऊपर है, है ना। ये फर्स्ट लेयर है, ये सेकंड लेयर है और थर्ड लेयर बिल्कुल अलग होगी, ठीक है। तो इसका मतलब ये हो गया कि थर्ड लेयर डिफरेंट है, इसका मतलब फर्स्ट और फोर्थ सेम है, है ना, फर्स्ट लेयर और फोर्थ लेयर सेम है। देखते हैं तो covering octahedral void, octahedral void cover करते हुए यदि हम लोग रखते हैं तो फर्स्ट लेयर और ये सेकंड लेयर है, ये थर्ड लेयर है, ठीक है। थर्ड लेयर डिफरेंट होगी फर्स्ट से और सेकंड से, और फिर बाद में फोर्थ लेयर जाकर के सेम होगी। ये देखिए फर्स्ट और फोर्थ लेयर के स्फीयर एक दूसरे के जस्ट ऊपर हैं, ये लेयर सेम है, ठीक है। इसलिए अरेंजमेंट अब क्या हो गया, अरेंजमेंट हो गया आपका ABC ABC arrangement, ABC ABC A arrangement, ABC A ABC A arrangement आपका हो गया। और यूनिट सेल इसमें फेस सेंटर्ड यूनिट सेल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। ये देखिए फेस सेंटर्ड यूनिट सेल बनती है पार्टिकल्स के सेंटर को ज्वाइन करते हैं तो, तो इसीलिए जो आपका क्यूबिक क्लोज पैक्ड स्ट्रक्चर है, यानी कि ऑक्टाहेड्रल वॉइड को कवर करते हैं तो जो थ्री डी अरेंजमेंट बनता है वो क्यूबिक क्लोज पैकिंग बनती है, है ना, क्यूबिक क्लोज पैकिंग। और इसको face centred cubic close packing भी बोलते हैं। सीसीपी को, जो आपका सीसीपी है उसको एफसीसी भी बोलते हैं, एक ही चीज है, दोनों एक ही बात है, क्योंकि इसमें यूनिट सेल का type face centred cubic unit cell होता है इसलिए, ठीक है। अब फेस सेंटर्ड यूनिट सेल में आप जानते हैं Z की वैल्यू जो कितने टोटल एटम होंगे वो 4 होता है, BSF 214, ये आप जानते हैं। कोऑर्डिनेशन नंबर 12 कैसे आया अभी बताता हूं आपको। ये जो स्फीयर है, जो रेड स्फीयर जिसको मैं ब्लू कर रहा हूं उसको देख लीजिए, सेम लेयर में इसको 6 स्फीयर टच कर रहे हैं और 3 स्फीयर इसको नीचे वाली लेयर में टच कर रहे हैं और थ्री, थ्री स्फीयर इसको ऊपर वाली लेयर में टच करेंगे। तो इस तरह से 12 इसका कोऑर्डिनेशन नंबर हो गया। पैकिंग एफिशिएंसी इसकी इक्वल है तो किसके इक्वल है? अभी आपने देखा एचसीपी, एचसीपी की कितनी थी? 74। तो यहाँ पर सीसीपी और एफसीसी की भी पैकिंग एफिशिएंसी कितनी हो गई? 74%। तो पैकिंग एफिशिएंसी यहाँ पर क्या है? 74%। आपने देखा सीसीपी का जो पैकिंग एफिशिएंसी और कोऑर्डिनेशन नंबर है वो एचसीपी के बराबर है, दोनों का सेम है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं क्या है। यस, अभी तक जो हमने किया है उसकी समरी आपके सामने है। तीन तरह की जो क्लोज पैकिंग है, थ्री डी क्लोज पैकिंग, वही हमारे काम की है, वही हमें सीखनी है। वो तीन तरह की हमने डिस्कस की है। यहाँ पर एक एक्स्ट्रा और दी हुई है, body centred cubic unit cell. ठीक है, body centred cubic close packing ये और है। तो इस तरह से ये टेबल आपके काफी ज्यादा काम आने वाली है, इससे क्वेश्चंस काफी ज्यादा आते हैं। तो सबसे पहले हमने देखा सिंपल क्यूबिक, है ना, सिंपल क्यूबिक कौन सा टाइप क्या है, है ना, टाइप क्या है क्यूबिक क्लोज पैकिंग का, ए ए ए टाइप, सारी लेयर एक जैसी है, कोऑर्डिनेशन नंबर 6 होता है उसमें पार्टिकल का, और यहाँ पर 52.4 इसका क्या है, आ, क्या बोलते हैं, पैकिंग एफिशिएंसी है। खाली स्पेस कितना हो गया भाई, खाली स्पेस 47.6% हो गया। यूनिट सेल कौन सी होती है, प्रिमिटिव क्यूबिक यूनिट सेल होती है। एग्जाम्पल क्या है, पोलोनियम। सेकंड हम ले रहे हैं बीसीसी, आपका कौन सा टाइप, बीसीसी टाइप, है ना, body centred cubic close packing. ये कौन सा होता है, ये होता है एबीए एबीए टाइप, है ना, एबीएबी टाइप होता है। और इसको बोलते हैं, इसमें जो कोऑर्डिनेशन नंबर होता है वो 8 होता है, ध्यान रखिएगा, इसको हमने डिस्कस नहीं किया है, आपको बस ये याद करना है। ठीक है, बॉडी सेंटर्ड में, और बॉडी सेंटर्ड में पैकिंग एफिशिएंसी 68 होती है, है ना, ये 8 है तो 8 से है हो गई 68, यस। और इसमें क्यूबिक यूनिट सेल कौन सी है, अब जाहिर सी बात है जो टाइप बॉडी सेंटर्ड क्यों बोलते हैं, क्योंकि इसमें यूनिट सेल ही body centred cubic unit cell है। एग्जाम्पल आपका आयरन, क्रोमियम और barium. Hexagonal close packing HCP हमने अभी अभी देखी है, इसमें फर्स्ट और थर्ड लेयर सेम होती है, तो इसको हम लोग बोलते हैं AB AB type of arrangement. ठीक है, और इसमें कोऑर्डिनेशन नंबर आपके कौन से हो गए, 12 हो गए, पैकिंग एफिशिएंसी 74। और इसमें यूनिट सेल का टाइप काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, नॉन क्यूबिक यूनिट सेल होती है और हेक्सागोनल यूनिट सेल होती है। इसमें ये अकेला है जिसमें नॉन क्यूबिक यूनिट सेल होती है, बाकी सब में क्यूबिक यूनिट सेल होती है। एग्जाम्पल मैग्नीशियम और जिंक। क्यूबिक क्लोज पैकिंग जिसको हम लोग बोलते हैं सीसीपी या हम लोग इसको एफसीसी भी बोलते हैं, इसमें फर्स्ट लेयर और थर्ड लेयर और फोर्थ लेयर है वो सेम होती है, इसलिए इसको बोलते हैं ABC ABC type of arrangement. और ये कोऑर्डिनेशन नंबर और पैकिंग एफिशिएंसी एचसीपी के जितना ही है, सेम है। और इसमें यूनिट सेल तो आप जानते ही हैं, face centred cubic unit cell है, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं हम लोग, face centred cubic unit cell है, इसीलिए हम इसको एफसीसी अरेंजमेंट भी बोलते हैं। एग्जाम्पल आपका कॉपर और एजी। तो इतनी बात हो गई। आगे हमारे पास कुछ है क्या इस फाइल में? तो हमारे पास कुछ नहीं है, लेकिन हम आ, हमारे पास काफी कुछ है, ये आप जानते हैं। हम हर वीडियो में कुछ क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम आ गए हैं, हमारे पास एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चंस हैं। We have some questions, NCERT के कुछ क्वेश्चंस हैं हमारे पास। सबसे पहले ये देख लेते हैं, ये देख लेते हैं what is two dimensional coordination number of a molecule in square close pack layer. अच्छा, स्क्वायर क्लोज पैकिंग है, टू डी में है, कोऑर्डिनेशन नंबर बताना है भाई, चार होता है स्क्वायर क्लोज पैकिंग में तो ठीक है। A coordination compound hexagonal close pack layer, अच्छा a compound forms HCP, HCP arrangement एक कंपाउंड का, what is the total number of void in 0.5 mole of it, how many of these tetrahedral void। ये लो भाई, बहुत ही डेंजरस यहाँ पर सवाल आ गया है कि आपका आ, इन्होंने कहा है कि एचसीपी एक सॉलिड की स्ट्रक्चर है और उसका हमारे पास उसमें जो वॉइड है, टोटल वॉइड कितने हैं, 0.5 मोल, ठीक है। अब उनमें से नहीं, 0.5 मोल में कितने वॉइड हैं, तो हमें नंबर ऑफ वॉइड निकालना है, ठीक है, और उनमें से टीवी कितने हैं, टेट्राहेड्रल वॉइड कितने हैं, ये निकालना है। तो हमारे पास है 0.5 मोल, ठीक है। 0.5 मोल का मतलब हो गया आधा मोल। आधा मोल में कितने पार्टिकल होते हैं, 3.11 into ten to power twenty three particle. अब हमारा मेगा कॉन्सेप्ट, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पर काम आएगा। कॉन्सेप्ट ये कह रहा है कि जितने पार्टिकल होते हैं, है ना, यदि एन पार्टिकल हैं तो ओवी कितने होंगे, एन ही होंगे ओवी, और आपके टीवी कितने होंगे, टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होंगे, वो होंगे टू एन। बात समझ में आई ना, ये कॉन्सेप्ट हमने अभी किया था, इससे ये आंसर आएगा। तो 0.5 मोल का मतलब इतने पार्टिकल हो गए, आधा मोल, ठीक है। अब इसका मतलब ओवी कितने हो गए, ओवी हो गए इतने ही ओवी हो गए 3.011 into ten to power twenty three, और टीवी होता है डबल, है ना, जितने पार्टिकल होते हैं उसका डबल टेट्राहेड्रल वॉइड होता है, यानी कि आपके टेट्राहेड्रल वॉइड हो गए six point zero two two into ten to power twenty three, ठीक है, है ना। ये हो गया आपका टेट्राहेड्रल वॉइड का नंबर। तो ये टोटल नंबर ऑफ वॉइड पूछा है इसने यहाँ पर, what is the total number of void, तो टोटल नंबर ऑफ वॉइड तो इनका आप टोटल कर दो, वो आ गया, और उसमें से टेट्राहेड्रल कितने हैं, उसमें से टेट्राहेड्रल इतने हैं। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सवाल था क्योंकि ये एनसीईआरटी का सवाल है, आपके आराम से आ सकता है। ये देखिए जरा, which of the following lattice has highest packing efficiency. Highest packing efficiency तो भाई हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग की होगी 74, राइट। बीसीसी की तो 68 है और इसकी 52.4 है। ओके, तो ये हो गया एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चंस थे वो भी हो गए। अब हम देखते हैं हमारे पास कुछ और है क्या। यस, ये सेकंड ग्रेड 2018 में क्वेश्चन आया हुआ है। इन्होंने कहा है सरल घनीय, अंतःकेंद्रीय घनीय यानी कि बीसीसी, ठीक है, और आपका सिंपल क्यूबिक और घनीय निबिड़ संकुलित जालक में संकुलन क्षमता। तो सबसे पहले सिंपल क्यूबिक है, सिंपल क्यूबिक में 52.4 होता है, यानी कि आंसर या तो ये हो सकता है या ये हो सकता है। दूसरा अंतःकेंद्रीय घनीय यानी कि बीसीसी, बीसीसी में 68 होती है, इसका मतलब आंसर आपका ए, ए, ए आ गया 1, है ना। ये इन्होंने पैकिंग एफिशिएंसी पूछी है, बात को आप समझ रहे हैं मुझे लगता है।
यस, तो अब हमारे पास आ गए नीट में भी हमारे पास नीट के कुछ क्वेश्चंस हैं, PYQ NEET, okay, solid state का देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। इसको थोड़ा सा जूम करना पड़ेगा, वीडियो लंबा हो जाए तो कोई बात नहीं, आप बने रहिएगा, काफी इंटरेस्टिंग है। यस, टेंथ क्वेश्चन है। टेंथ क्वेश्चन ये कह रहा है कि Zn कन्वर्ट हो गया melted state to its solid state, और Zn की HCP स्ट्रक्चर है। कौन सी स्ट्रक्चर है? HCP स्ट्रक्चर है Zn की, ठीक है। तो इसका number of nearest atom, nearest atom यानी कि coordination number, coordination number HCP में कितना होता है? 12 होता है, सोचने की जरूरत भी नहीं है। यस, तो इतना हो गया। नीट में कुछ और सवाल भी है क्या? अभी देखते हैं, कुछ तो मिलना चाहिए हमें। चलिए ये देख लेते हैं, ये काफी इंटरेस्टिंग है। इसने ये कहा है कि आ, हम्म, L I A G cubic lattice बनाता है, ठीक है, जिसमें कोऑर्डिनेशन नंबर आ रहा है 8, है ना, तो वो कौन सा टाइप हो गया? तो कोऑर्डिनेशन नंबर 8 बॉडी सेंटर्ड होता है, तो ये बॉडी सेंटर्ड आएगा। यस, और भी क्वेश्चन है क्या हमारे पास? देखते हैं नीट में कोई और क्वेश्चन है क्या। यस, नीट 2012 में ये क्वेश्चन आया हुआ है और ये पूछ रहा है number of octahedral void per atom present in CCP cubic close packing. तो पर एटम तो 1 होता है ऑक्टाहेड्रल वॉइड, आपको पता है ना, एन यदि टोटल नंबर ऑफ पार्टिकल है तो ओवी कितना होगा? ओवी भी एन ही होगा, यानी कि एक एटम पे एक ओवी, ठीक है, तो पर एटम 1 ओवी होगा। ये बड़ा इंटेलिजेंट सवाल था, 2012 में आया हुआ है नीट में। और देखते हैं कोई सवाल है क्या। यस, ये दो बार आ गया ये सवाल नीट में, 2015 और 2008 में। क्या पूछा इसने? वैकेंट स्पेस पूछा है, खाली जगह बीसीसी में। अब बीसीसी की पैकिंग एफिशिएंसी तो 68 होती है, तो खाली जगह कितनी बची भाई? 32% बची, तो आंसर आपका सी हो गया, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये थे हमारे पास कुछ नीट एग्जाम के सवाल, है ना। और हमारे पास कुछ और सवाल है क्या? हाँ है तो सही। Which of the following statement is not correct. अच्छा, नॉट करेक्ट देखना है। यस, तो number of carbon atom in unit cell of diamond 8, ये हमने बात कर रखी है, होता है, सही बात है। ब्रेविस लेटिस कितने होते हैं? 14, ये भी ओके है, सही बात है, गलत नहीं है। और molecular solids are generally volatile, yes, उनका मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है, वो जनरली वोलेटाइल होते हैं। तो ये जो सी है ये गलत है, यानी कि आंसर यही है, ठीक है। अब गलत क्या है वो देख लेते हैं। Fraction of total volume occupied by the atoms in primitive cell, primitive यानी कि सिंपल क्यूबिक में 0.48 होता है क्या? नहीं, 0.48 नहीं होता, वो फ्रैक्शन होता है 0.52, राइट, 0.524 यानी कि 52.4%। तो ये यहाँ पर सही उत्तर है, यानी कि ये गलत स्टेटमेंट है, इसलिए उत्तर हो गया सही। तो इसी के साथ हम लोग चलते हैं, हमारे पास जेई के भी कुछ क्वेश्चन है क्या, देख लेते हैं, है ना। वीडियो लंबा हो जाए तो कोई बात नहीं, आप बने रहिएगा, काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस हम लोग ले रहे हैं, ठीक है। यस, जेई में कुछ हमें मिला क्या? मिल तो गया। Total number of octahedral void per atom present in, ये तो वही बात हो गई, वो जो नीट वाला है क्वेश्चन वही रिपीट हो गया यहाँ पर जेई 2014 में। कोई बात नहीं, हमें क्या है, है ना, रिपीट होने से अच्छा ही है हमारे लिए। तो ये एक देखिए थर्टी नंबर ऑफ क्वेश्चन है, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, आपको अच्छी तरह से दिख पाएगा। ये देखिए स्टेटमेंट कौन सा इनकरेक्ट स्टेटमेंट को पहचानना है, अभी पहचान लेते हैं, दो मिनट लगेगी। बीसीसी में पैकिंग, हम्म, कोऑर्डिनेशन नंबर बीसीसी में आठ है, ओके सही स्टेटमेंट है। कोऑर्डिनेशन नंबर एचसीपी में बारह है, सही स्टेटमेंट है। वॉइड स्पेस एचसीपी में बत्तीस है, नहीं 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 नहीं, एचसीपी में वॉइड बत्तीस नहीं है। खाली स्पेस एचसीपी में पैकिंग एफिशिएंसी 74 होती है तो खाली स्पेस 26% होता है, 32% नहीं होता। ये गलत स्टेटमेंट है, यही आंसर है, ठीक है। और देखते हैं और कुछ है क्या हमारे पास, आखिर कुछ तो हमें मिलना चाहिए, नहीं है भाई, इतना ही था तो कोई बात नहीं। अब हम और आ जाते हैं, और क्या है, ये एनसीईआरटी एग्जाम्पलर है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Total number of tetrahedral voids in face centred, बताओ भाई फेस सेंटर्ड में total number of tetrahedral void कितने हैं, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए आपको पता है, बार बार मैं वही बताऊंगा आपको, एन नंबर ऑफ पार्टिकल होते हैं तो ओवी कितने होते हैं, ओवी एन ही होते हैं, यानी कि उतने ही ओवी होते हैं, लेकिन टीवी कितने होते हैं, टीवी होते हैं टू एन, यानी कि उनसे डबल। अब इसने फेस सेंटर्ड की बात की है, फेस सेंटर्ड में आपको पता है बीएसएफ 214, तो बीएसएफ 214 फेस सेंटर्ड में चार पार्टिकल होते हैं, इसका मतलब चार इसमें ओवी हो गए और आठ इसमें टीवी हो गए। बात समझ में आ रही है ना, टीवी टेट्राहेड्रल वॉइड डबल होते हैं, इसलिए आंसर आ गया सेकंड, आठ इसमें टेट्राहेड्रल वॉइड होंगे, ठीक है। Which pair most efficient packing is present, है ना, यानी कि सबसे ज्यादा पैकिंग एफिशिएंसी किसकी है, तो सबसे ज्यादा पैकिंग एफिशिएंसी तो आपके हम्म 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 इसकी है, एचसीपी और सीसीपी की, दोनों की 74 है। यहाँ पर बीसीसी आ गया 68 होती है, यहाँ पर भी बीसीसी आ गया 68 होती है, यहाँ पर ये सिंपल क्यूबिक आ गया 52 होती है, तो ये सेकंड ऑप्शन सही है, दोनों की 74। Percentage of empty space in BCC, empty space तो बीसीसी 32 आएगा क्योंकि उसमें आ, भरा हुआ स्पेस 68 है, एफिशिएंसी 68, तो खाली स्पेस आपका 32, ठीक है। Yes, not correct, not true, किसके बारे में, हेक्सागोनल के बारे में नॉट ट्रू। अभी देख लेते हैं, कोऑर्डिनेशन नंबर 12 सही बात है, ये तो अच्छी बात है, ये 74 ये भी सही बात है, गलत बात तो नहीं है। Tetrahedral of second layer are covered by HCP of the third layer, या फिर arrangement of fourth layer is exactly aligned with those of first layer. बताओ भाई कौन सा सही नहीं है।
तो tetrahedral void of the second layer are covered, yes, जो हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग है वो इसी से बनती है, टेट्राहेड्रल वॉइड को कवर करने से ही बनती है, यानी कि सेकंड लेयर के टेट्राहेड्रल वॉइड कवर करते हैं तब जाकर के हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग बनती है। ये भी सही है, ये भी सही है, ये गलत है। ये गलत इसलिए है क्योंकि ये जो हेक्सागोनल क्लोज पैकिंग है ये आपकी A B A B type की जो है वो आ, आ, पैकिंग होती है, A B A, A B A type की पैकिंग होती है, यानी कि फर्स्ट और थर्ड सेम है। इन्होंने कहा है फर्स्ट और फोर्थ के लिए इन्होंने कहा है कि वो सेम है, नहीं ये गलत बात है, इसलिए यही सही उत्तर है। ठीक है, और देखते हैं कुछ है क्या। कोऑर्डिनेशन नंबर पूछा है किसमें, square close packing in two D. Two D में स्क्वायर क्लोज पैकिंग का कोऑर्डिनेशन नंबर तो फोर होता है, ये तो सबको पता है, है ना। ऐसे ऐसे सवाल पूछते हैं, बताइए। हम्म, कोई बात नहीं, हमें और अच्छे सवाल मिलने वाले हैं क्योंकि इसका नाम है NCERT exemplar. Correct order of packing efficiency, correct order of packing efficiency सबसे ज्यादा किसकी है? मेरे ख्याल से उत्तर आपका कौन सा सही है, थोड़ा सा कंफ्यूज इन्होंने करने की कोशिश की है, लेकिन हम होंगे नहीं क्योंकि हम कॉन्सेप्ट वाइज चल रहे हैं। सेकंड उत्तर है एफसीसी 74, फिर बीसीसी 68, फिर सिंपल क्यूबिक आपका 52। Okay, in the cubic unit cell, unit cell has, unit cell के पास क्या है भाई, अभी देख लेते हैं। यूनिट सेल के पास आठ टेट्राहेड्रल वॉइड है, विद इन द यूनिट सेल है, ये किसी से शेयर नहीं हो रहे। आठ टेट्राहेड्रल वॉइड तो यहाँ भी है, लेकिन ये कह रहा है कि shared by adjacent unit cell, नहीं भाई शेयर कहीं नहीं होते हैं। आठ यूनिट सेल, आठ जो टेट्राहेड्रल वॉइड होते हैं वो उस यूनिट सेल के खुद के होते हैं, है ना। तो क्यूबिक क्लोज पैकिंग में यूनिट सेल कौन सी होती है, एफसीसी, और एफसीसी में आप नंबर ऑफ पार्टिकल बीएसएफ 214, चार पार्टिकल होते हैं, तो टीवी कितने हो गए, आठ हो गए, और वो किसी से शेयर नहीं होते हैं, तो आंसर आपका आएगा फोर्थ। और कुछ है क्या? नहीं है। तो आज का इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि थ्री डी जो क्लोज पैकिंग है वो आपको समझ में आ गई होगी, और हम इसी तरह से सॉलिड स्टेट पढ़ते रहेंगे। फर्स्ट ग्रेड के काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियोस आने वाले हैं, है ना। तो आप लोग सारी प्लेलिस्ट चेक कीजिए, फाइंड कीजिए कि आपके लिए कौन सा, आ, कौन से वीडियोस हैं वो इंपॉर्टेंट है, काम के हैं, और उन्हें देखते रहिए, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए, सब्सक्राइब तो आपने कर ही रखा है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you everyone.